आज की रेसिपी में आप सभी का स्वागत है। रेसिपी बनाने के लिए दो कटोरी गेहूँ का आटा, स्वाद के अनुसार नमक और पानी के हेल्प से हमें आटा गूंथ करके रेडी करना है। याद रहे, ज़्यादा आटा हमें गीला नहीं गूंथना है। कढ़ाई गर्म हो चुकी थी, एक कटोरी तिल डाल दिया है। तिल को हमें दो से तीन मिनट तक धीमी आंच पर भूनना है। तो दो से तीन मिनट ऑलमोस्ट हमारे हो चुके हैं। तिल को ठंडा करने के लिए मैंने तिल को थाली में पलट लिया है। तो जब तक हमारी तिल ठंडी होती है, तब तक हम अगली प्रोसेस करते हैं। यहाँ पर आधा कटोरी चीनी ले लिया है। चीनी को मिक्सर जार में पीस लेंगे। उसके बाद इसी मिक्सर जार में मैंने तिल को ट्रांसफ़र कर दिया है। तिल को हमें दरदरा पीसना है। तो यहाँ पर हमें तिल पीस लिया है और अब इस पीसी हुई तिल में जो है पीसी हुई चीनी और कोकोनट पाउडर, ये तीन चीज़ें हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। भगोनी रख दिया था। भगोनी में करीब तीन गिलास पानी गर्म करने के लिए रख देंगे। साथ ही दूसरी भगोनी में दूध गर्म करने के लिए हम रख देंगे। दूध गर्म होते तक हम अपनी अगली प्रोसेस करते हैं। यहाँ पर गूथे हुए आटे की हम छोटी छोटी से जो है पेड़े या लोई बनाकर रेडी कर लेंगे। याद रहे हमें ज़्यादा पेड़े जो है बड़े बड़े नहीं बनाने हैं। और उसी पेड़े से पतली पतली सी रोटियाँ बना करके रेडी कर लेंगे। तो इसी तरीके से सारी रोटियाँ बनाकर हम रेडी कर लेते हैं। अब उसके बाद यहाँ पर हमारा पानी जो है गर्म हो चुका है। पानी में आधा चम्मच घी डाल दिया है। अब यहाँ पर गुजिया मेकर या कचौड़ी मेकर की हेल्प लेंगे। तो यहाँ पर मैंने गुजिया मेकर ले लिया है। बनी हुई रोटी को इस पर रख देंगे और स्टफ के लिए हमने जो तैयार किया है पिसी हुई चीनी और तिल, उसको यहाँ पे स्टफ कर देंगे। इसी तरीके से सारे गुजिया बना करके हम रेडी कर लेंगे। याद रहे आप इस पीसी हुई पीसी हुई तिल में गुड़ का भी इस्तेमाल आप कर सकती हैं। तो सारे गुजिया हम बनाकर रेडी कर लिए हैं। पानी गर्म हो चुका था, गर्म पानी में इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो बस थोड़ी देर के लिए हमें इसमें रखना है ताकि हम चेक कर सकें कि गुजिया हमारी फट तो नहीं रही है। तो इसी तरीके से सारी गुजिया हम शिफ्ट कर देंगे। ऑलमोस्ट तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अब इस गुजिया को हम बाहर निकालेंगे और इस पके हुए दूध में हम जो है एक एक या दो चम्मच के करीब पिसी हुई चीनी ऐड कर देंगे ताकि दूध में थोड़ी सी मिठास बन जाए। मिक्स कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने उबली हुई गुजिया को ट्रांसफ़र कर दिया। धीमी धीमी आंच पर 10 से 15 मिनट तक पका लिया था। चलिए सर्व करते हैं। पकी हुई गुजिया खाने में काफ़ी टेस्टी लगती है, स्वादिष्ट लगती है। इसके ऊपर थोड़ा सा ड्राई फ्रूट से आप गार्निश कर देंगे तो भी काफ़ी अच्छी लगेगी। तो यहाँ पे मैंने पिस्ता से गार्निश कर दिया है। I hope आज की दूध गुजिया की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगली ही रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.